सबी मित्रों को हिंदू नब्बस बिक्रम संबत 2018 की गुडी पढ़वा की बहुत बहुत सुपकामनाय और अग्रिम बदाहियां जैसा कि सबी को बिदेत है कि हिंदू नब्बस गुडी पढ़वा से प्रारम होता है जैसे कि हम सबी लोग 31 दिसंबर और एक जनवरी को नए बल्स की रूप में बनाते हैं जबकि जो हमारे हिंदू नब्बस है वो गुडी पढ़वा की दिनी प्रारम होता है गुडी पढ़वा जो महुरत होता है स्वेम सिद महुरत होता है साड़े तीन महुरत में यह सिद महुरत होता है गुडी पढ़वा के दिन कोई भी कार अगर आप अपने घर में बैपर एक पतिष्टान में या किसी भी कार के पती करते हैं तो निच्छत रूप साब को सकारत्मक परणाम प्राप्त होते हैं क्योंकि इस दिन मांड में इतनी एक सकारत्मक कूजा का संचार होता है कि इस दिन किया गया कोई भी कार सो गुना सकारत्मक परणाम प्रणाम करता है पांच महत्कून चीज़ आपको बता देता हूँ इस दिन जो करनी चाहिए पिलते एक घर में एक पीले रंग की द्वज जरूर लगानी चाहिए पिलते एक घर में या पैक्टरी में या बैपार में मुख के द्वार पर आम के पत्ते की बंदन बार बादनी चाहिए इसके साथ साथ पितिक घर में या बैपार में इस दिन फिटकरी के पानी का पौँचा जरूर लगाने चाहिए और इस दिन आपको सबसे अच्छा 24 गंटे के लिए एक ककंड देशी गाय के गी का जो जरूर जलानी चाहिए और जिन बच्छों की साधी नहीं हो रही और उसको पीले कपड़े में केले की जड़ को अगर लड़का है तो सीधे हात में और लड़की है तो उल्टे हात में उसको जरूर बांदने चाहिए अगर या उपाई करते हैं तो यह पूरा साल आपके लिए अच्छा बतित होगा और दिच्छा रूप से आपको सकारात्मक पढ़ना में प्राप्त होंगे धन्यवाद जय जिनेंद